सच्चे प्यार की तलाश तो हर किसी को होती है लेकिन हर किसी की किस्मत में ये प्यार नहीं लिखा होता है आज हम आपको ऐसे योग के बारे में बताने जा रहे हैं बता दें आपको प्रेम योग की वज़ा से अप कुछ राशियों को सच्छा प्यार मिलने वाला है जिस भी इंसान से आप लोग प्यार करते हैं उस इंसान से अब आप लोगों का दिल से दिल का रिष्टा जुड़ने वाला है आपको बता दे आपके लिए 8 अक्टूबर यानि की कल का समय बहुत ही अच्छा रहने वाला है आपकी कल बहुत सी संभावनाएं पूरी होती हुई नजर आ रही है प्रेमी की तरफ से आपको काफी मानसिक सुकून मिलेगा जिससे आपका मन प्रसंद रहने वाला है लाइफ पार्टनर के साथ आप कहीं घूमने भी जा सकते हैं जिससे आपके रिष्टे में और भी जादा मधूरता आ सकती है बार बार लगातार किया गया प्रयास आप लोगों के लिए काफी जादा लाभकारी रहने वाला है जिससे आपके रिष्टों में मधूरता भी आएगी बता दें आपको आपको अपने घर में सबसे जादा माता पिता से सपोर्ट मिन ले वाला है जिससे आप समाज में अपनी अलग ही पहचान स्थापत करने वाले हैं आप लव लाइफ में तेजी से प्रगती करते हुए आगे बढ़ रहे हैं आने वाला समय काफी जादा चुनोते पूर्ण भी हो सकता है बतादे आपको कि आप जिससे भी प्रेम करते हैं उसके साथ आपका रिष्टा जरूर ही बनने वाला है आठ अक्टूबर को बन रहे इस महा प्रेम योग में जिससे आपको अपने जीवन में अनेक बड़े परिवर्तन देखने को मिलेंगे आपके उपर मातारानी की किरपादरिष्टी सबसे अधिक बनी रहेगे जिससे आप प्यार के मामले में दिंदुगनी राच्शोगनी तरक्की करते हुए नजर आ रहे हैं और अब आपको सच्चा प्रेम मिलने से कोई नहीं रोग सकता अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो उसे प्रपोस करना चाहते हैं तो आपके लिए कल का दिन सबसे उत्तम रहने वाला है तो कल अपने दिल की बात सबसे जरूर कही अपने लाइफ पार्टनर से आप जिससे प्रपोस करना चाहते हैं उससे कल के दिन अपने दिल की बात जरूर कही है चलिए अब हम आपको बता देते हैं उन राशियों के बारे में जिन के लिए कल का दिन बहुत ही भागयशाली रहने वाला है वो राशियां हैं मकर, मिथुन, कन्या और धनू इसी तरह रोज़ाना अपनी राशियों के बारे में जानने के लिए देखते रहे हमारा चैनल और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले